साथियों नमस्कार। जिस तरह से हम लगातार आपको ग्राउंड रिपोर्टिंग दिखा रहे थे, हमारे साथ में उपस्थित हैं के डी गौतम जी, जो बहुजन समाज में जागरूकता का काम करते रहते हैं। आज इनसे बात करेंगे चुनावी माहौल को लेकर और ये विश्वनाथगंज विधानसभा में हम उपस्थित हैं और बात करते हैं, क्या कहते हैं चुनाव के बारे में, क्या कहेंगे?
सबसे पहले मैं आपको अपनी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आप जनता की आवाज़ को जनता तक पहुँचाने का काम कर रहे हैं। आप बधाई के पात्र हैं।
आपका एक वीडियो वायरल हो रहा था जो है विधानसभा प्रत्याशी को लेकर, क्या कहेंगे उसके बारे में?
जी। जी जी। देखिए, ऐसा है, प्रतापगढ़ के विधानसभा विश्वनाथगंज की जो सीट है, 24 दिसंबर को पूर्व विधायक संजय तिवारी जी को बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी घोषित किया गया था, लेकिन 14 जनवरी को माननीय बहन कुमारी Mayawati जी के निर्देश पर मानदाता ब्लॉक के ब्लॉक प्रतिनिधि एवं सामाजिक कार्यकर्ता बड़े भाई अशफाक अहमद जी को बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी घोषित किया गया और जो पूर्व में प्रत्याशी बनाया गया था संजय तिवारी जी को।
अच्छा, पहले जो है संजय तिवारी जी को बनाया गया, उसके बाद जो है अशफाक भैया को बनाया गया, फिर दोबारा से
जी जी जी, उनका टिकट, हाँ, उनका टिकट काट कर अशफाक जी को बनाया गया।
जी।
उसके बाद फिर खबर मिली कि अभी 25 जनवरी को अशफाक जी का टिकट काट कर पुनः संजय तिवारी जी को प्रत्याशी बनाया गया, जबकि अशफाक भाई का बहुत बड़े पैमाने पर विश्वनाथगंज की जो जनता है उसका समर्थन मिल रहा था। नौजवान मजबूती के साथ सभी वर्ग का नौजवान उनके साथ खड़ा था और जनता में एक उत्साह था। सभी विरोधी पार्टियां जो हैं अशफाक भाई से डरी हुई थी। अशफाक भाई पूरा जीतने के मूड में थे और जीत लेते ये सीट को, लेकिन बीच में अशफाक भाई का टिकट काट कर बहुत गलत हुआ और इससे जनता में बड़ा रोष है, जनता में बड़ा दुख भी है और गुस्सा भी है। इसलिए विधानसभा विश्वनाथगंज की जो जनता है इससे वो जो है लगातार संजय तिवारी जी का,
संजय तिवारी जी को टिकट मिल गया, उनसे दिक्कत क्या है आप लोगों की?
संजय तिवारी जी इसके पहले भी विधायक रह चुके हैं और जब कोई दलित समाज का व्यक्ति उनके पास जाता था तो यही कहते थे कि हम तो, आप लोग तो Mayawati को वोट देते हो, हमें थोड़ी वोट देते हो, हम तो टिकट खरीद कर लाए हैं, हमने तो आपका वोट ख़रीदा है, और अपमानित करके उनको वापस कर देते थे। इसका भुक्तभोगी मैं स्वयं हूँ।
अच्छा,
मैं उनके पास किसी काम के लिए गया था, उन्होंने भी ऐसा मुझे कहा था।
तो क्या चाहते हैं, मांग क्या है अशफाक को टिकट मिले?
हम आदरणीय बहन कुमारी mayawati जी से ये मांग करते हैं कि ये जनता की मांग पर, ये हमारी ही मांग नहीं है, ये विश्वनाथगंज का बच्चा बच्चा, सर्व समाज के लोग, नौजवान, बूढ़े, बुजुर्ग, माताएं, बहनें, सभी ये चाहती हैं कि अशफाक भाई को पुनः बहुजन समाज पार्टी का प्रत्याशी बनाया जाए। निश्चित तौर पर ये सीट निकल जाएगी अगर अशफाक भाई को यहाँ का प्रत्याशी बनाया जाता है तो। और हम सारे लोग मांग करते हैं बहन कुमारी mayawati जी।
क्या संजय तिवारी जी भेदभाव करते हैं जाति?
भेदभाव तो बिल्कुल करते हैं, अगर भेदभाव ना करते तो ऐसा थोड़ी कहते कि हमने तो जो है तुम तो mayawati को वोट दिए हो, हमें थोड़े वोट दिए हो। भाई हमने आपको विधायक बनाया है, हम बहन जी के नाम पर वोट देते हैं, ये बात सत्य है, लेकिन ये बात कहकर दलित समाज को अपमानित करने का अधिकार थोड़ी है किसी को।
अब तो बहुजन समाज पार्टी का नारा सर्व समाज का हो गया है, तो उनको टिकट मिलने से क्या दिक्कत है?
बिल्कुल सर्व समाज का नारा है, बहुजन समाज पार्टी का नारा सर्वजन हिता सर्वजन सुखाय की है। वो तो तथागत बुद्ध की विचारधारा है कि सब्बे सत्ता सुखी हो।
नहीं, तथागत गौतम बुद्ध जी ने तो कहा था कि बहुजन हिताय बहुजन सुखाय।
हाँ, तथागत बुद्ध जी ने भी एक बात और कहा था, सब्बे सत्ता सुखी होन्तु सब्बे होन्तु चा खेमिनो सब्बे भद्राणी पसंतु मा किंचित दुखमागमा। उन्होंने कहा था सबका भला हो, सबका कल्याण हो, सभी प्राणी सुखी रहे, कोई भेदभाव ना करे। हम बुद्ध की विचारधारा को मानते हैं, लेकिन अगर कोई व्यक्ति मनुवादी मानसिकता से ग्रसित है तो ऐसे व्यक्ति को बहुजन समाज कतई स्वीकार नहीं करेगा, वो चाहे संजय तिवारी जी हों और चाहे अन्य कोई भी हो।
हम्म। अगर मान लीजिए फिर से अशफाक जी को टिकट मिल जाता है तो आप लोगों का पूरा समर्थन रहेगा।
बिल्कुल, अशफाक जी को अगर टिकट दोबारा मिलता है तो ये समझ लीजिए कि सर्व समाज का व्यक्ति उनके साथ खड़ा है। यहाँ विश्वनाथगंज में हम लोग कई गांवों में जा जा के कैडर किए और बहन कुमारी mayawati जी की उपलब्धियों को गिनाए, लोगों को बताए। जिन लोगों का जो है रुख समाजवादी पार्टी की तरफ था, उन लोगों का रुख बहुजन समाज पार्टी की तरफ तेज़ी के साथ हुआ है। बहुत जगह पर हम लोग मीटिंग करके जो है लोगों को समझाने का प्रयास किए और नौजवान तेज़ी के साथ जुड़ता गया, तेज़ी के साथ जुड़ता गया। लेकिन बाद में जो है बहुजन समाज बाद में है जो है अशफाक भाई का टिकट कटने की,
मान लीजिए अशफाक जी को टिकट नहीं मिलेगा तो आगे की रणनीति क्या है आप लोगों की, आगे क्या करें, किसको वोट देंगे?
अशफाक भाई को टिकट मिलेगा ये पूरी उम्मीद है। हम लोग इसके लिए संघर्ष करेंगे, अंतिम तक संघर्ष करते रहेंगे। निश्चित तौर पे अशफाक भाई को टिकट मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा, मिलेगा, निश्चित तौर पे मिलेगा।
तब भी नहीं मिला तो क्या करेंगे? हम्म।
हाँ, ये हम लोगों को पूरी उम्मीद है, दो तीन दिन में ही अशफाक भाई को टिकट मिलेगा, ये हम लोगों को उम्मीद है और भरोसा भी है।
अच्छा, तो यहाँ की जनता जो है अशफाक जी को चाहती है।
जी बिल्कुल, सर्व समाज के लोग अशफाक भाई को चाहते हैं।
हम्म।
हाँ, आप पता कर लीजिए जाके, पूरे विधानसभा विश्वनाथगंज में जाकर पता कर लीजिए, चाहे जिस बाज़ार में जाकर पता कर लीजिए, लोगों की राय ले लीजिए कि अशफाक भाई या संजय तिवारी। लोग यही कहेंगे अशफाक भाई के सिवा संजय तिवारी पसंद नहीं, किसी को नहीं पसंद है संजय तिवारी, बिल्कुल नहीं पसंद है लोगों को।
तो इसलिए जो संजय तिवारी जी को टिकट दिया गया और अशफाक भाई का टिकट काटा गया, तो अशफाक भाई के टिकट कटने से ये समझ लीजिए कि प्रतापगढ़ की जो सीटें हैं, अन्य सीटें जो हैं बहुजन समाज पार्टी की जो प्रत्याशी बनाए गए हैं, या इलाहाबाद के भी जो है प्रतापगढ़ से जो छूते हुए विधानसभा हैं, वहाँ पर मुस्लिम वोट प्रभावित होगा, बड़े पैमाने पर प्रभावित होने की संभावना है उनका टिकट कटने की वजह से।
यहाँ से प्रत्याशी जो है इस समय वर्तमान में संजय तिवारी जी हैं, वो जाति भेदभाव करते हैं और यहाँ की जनता जो है काफ़ी आक्रोश है। वो मांग कर रही है कि जो है टिकट अशफाक अहमद जी को दिया जाए और यहाँ के जो निवासी हैं विधानसभा के वो सभी लोग उनको जिताने का काम करेंगे।